एक कहानी, The Dog and the Well A mother dog and her pups lived on a farm. On the farm there was a well. एक फार्म में एक कुते की मा और उसके पिले रहते थे. खेत में एक कुवा था. The mother dog always told her pups never to go near or play around the well. मा कुते ने हमेशा अपने पिलो से कहा कि वे कभी भी कुवे के पास ना जाए और ना ही उसके आसपास खेले. One day, one of the pups was overcome by curiosity and wondered why they were not allowed to go near the well. एक दिन उसमें से एक पिले के मन में उत्सुकता थी और उसने सोचा कि उन्हें कुवे के पास जाने की अनुमति क्यों नहीं दी गई? He went down to the well and climbed up the wall to peak inside. वह कुवे के पास गया और अंदर जागने के लिए दिवार पर चड़ गया. He saw his reflection in the water but thought it was another dog. उसने पानी में अपनी पच्चाई देखी लेकिन उसे लगा कि यह कोई और कुटा है. The little pup got angry when his reflection was imitating him so he decided to fight it. जब उसकी पच्चाई उसकी नकल कर रही थी तो छोटे पिले को गुस्सा आ गया. इसलिए उसने उससे लड़ने का फैसला किया. The little pup jumped into the well only to fight with the dog. छोटा पिला कुए में कूद गया केवल कुटे से लड़ने के लिए. Now he was surprised to see there was no dog in the well. अब उसे यह देख अश्यरे हुआ की वे में कोई कुटा नहीं था. He began to bark and bark until someone came to rescue him. वेह तब तक भोगता और भोगता रहा जब तक की कोई उसे बचाने नहीं आया. The pup had learned his lesson and never went back to the well again. पिला ने सबख सीख लिया था की और फिर कभी कुए पर वापस नहीं गया. The moral Always listen to what elders say and don't defy them. शिक्षा हमेशा बडो की बात सुने और उनकी अवहिलना ना करे. थोग खर भाचि बात लिए्टाओ लाग स्बस्क्राइब लाग सबस्क्राइब याथ वाग जस्वेड वागा यह था कि वाग इस आए वाज यह थगाक् प्रुपका रादाने मेल पूता है।